हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं निहारिका फिर से एक बार आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ आपके अपने master 30 की इस सीरीज के BATCH में। मैं उम्मीद करती हूँ बच्चे आप सब लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सब बच्चों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी, आप लोगों को किसी भी चीज़ में कोई डाउट, दिक्कत, परेशानी नहीं आ रही होगी और चीज़ें अभी तक क्लियर होंगी। तो बच्चे master 30 as your batch name suggest, जैसा आपके BATCH का नाम है, इसमें बच्चे हम लोग करते हैं कुछ 30 क्वेश्चंस, टोटल 30 क्वेश्चंस हम लोग करते हैं। हर क्लास में बच्चे हम लोग 3 से 4 टॉपिक्स के क्वेश्चन आंसर्स को करते हैं। उन 3 से 4 टॉपिक के क्वेश्चंस को करके हम उसके एमसीक्यूज, उसके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स और उसके लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स को करते हैं और देखते हैं कि हम लोगों में से कितने बच्चे ऐसे हैं जिनके चैप्टर की रिवीजन भी हो चुकी है, समराइजेशन भी हो चुकी है और अब यहाँ master 30 सीरीज में वो लोग देखने आते हैं अपने आप को कि आप लोगों ने कहाँ तक पढ़ाई करी है और कहाँ तक आप लोग उस पेपर के लिए स्कोर कर पा रहे हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस लेक्चर को। तो जैसे कि बच्चे आप लोग अपनी स्क्रीन्स पर देख पा रहे हैं, हम लोग आज क्या करने वाले हैं, हम लोग आज करने वाले हैं from the diary of Anne Frank, how to tell wild animals और Amanda नाम की एक पोम। तो बच्चे पैटर्न हमारा सेम रहने वाला है। टोटल हम लोग करने वाले हैं 12 एमसीक्यूज, ठीक है, 12 एमसीक्यू करने वाले हैं बच्चे हम लोग, 12 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं और उसके बाद बच्चे हम लोग करने वाले हैं 6 लॉन्ग आंसर्स। हर चैप्टर में से दो-दो क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। तो बच्चे पैटर्न रहने वाला है ये। मैं उम्मीद करती हूँ इस पैटर्न के साथ आप लोग फेमिलियर है। जो बच्चे नए हैं क्लास में, I hope आप लोगों को भी समझ में आ गया होगा कि कैसे हम लोग पढ़ेंगे। तो बिना किसी देरी और बिना किसी रुकावट के आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारे आज की क्लास को। तो बच्चे आप लोगों को पता है कि आज हमने क्या करना है। सबसे पहले हम diary of Anne Frank से स्टार्ट करेंगे, फिर how to tell wild animals और फिर Amanda की तरफ बढ़ के बच्चे ये तीनों टॉपिक्स के सारे क्वेश्चंस को हम लोग आज कवर करने वाले हैं। एक सेकेंड आप मुझे दीजिए, मैं प्रेजेंटर चलाने की कोशिश कर रही हूँ, चल जाता है तो, नहीं चलता है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं चल रहा, चलिए छोड़ते हैं। अब यहां से बच्चे पहला सवाल शुरू होता है। पहला सवाल कहता है I don't want to jot down the facts in the diary the way most people do, who is I here. तो बच्चे यहां पर वो कहते हैं मैं बाकी लोगों की तरह जॉट डाउन नहीं करना चाहती, यानी बाकियों की तरह मैं बस लिखना नहीं चाहती अपने डायरी में पॉइंट्स। यहाँ पर बच्चे आए कौन है। अब यहाँ पर बच्चे अगर आपको कंफ्यूजन होती है कि ये कौन से चैप्टर से उठाई गई लाइन्स हैं, तो आप लोग यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बात हो रही है डायरी की। तो हमारी पूरे के पूरे सिलेबस में बच्चे डायरी सिर्फ एक लड़की ने रखी थी। उस लड़की का क्या नाम था? उस लड़की का नाम था Anne Frank. अब यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, Anne Frank, किटी, मार्गोट या एडिथ। तो बच्चे आप लोगों को पता है कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है, option number A. I don't want to jot down the way facts in the diary the way most people do. ये लाइन द्वारा, ये लाइन है जो बच्चों ये एन के द्वारा बोली गई है। These lines are spoken by Anne. और ये बात करती है जब अपने डायरी के बारे में बात करती है। किटी डायरी का नाम है, मार्गोट मदर सॉरी सिस्टर का नाम है, and Edith Hollander Frank was the name of Anne's mother. अगला सवाल, the diary was given to Anne for her dash birthday. Anne को वो डायरी कब दी जाती है? तो बच्चे 1929 के अंदर एन फ्रैंक पैदा होती हैं और डायरी बच्चे उन्हें 1942 में मिलती है, तो यानी उन्हें अपने थर्टींथ बर्थडे के ऊपर डायरी मिलती है। उनकी बर्थ डेट बच्चे क्या थी? बर्थ डेट थी 12 जून 1929, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। Did San help with the third essay? How? तो बच्चे सैन कौन थी? सैन एन की क्लासमेट थी। ये बच्चा कौन है भैया? ये क्लासमेट थी एन की, और इसने क्या हेल्प करी थी एन की? इसने एन की हेल्प करी थी उसे थर्ड एसे लिखने के लिए। थर्ड एसे का नाम क्या था? Quack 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 said Mrs Chatterbox. किसने लिखने को दिया था? मिस्टर कीजिंग ने लिखने को दिया था। तो यहाँ पर उसने कैसे हेल्प करी भैया? सैन जो थी ना वो बहुत अच्छी पोएट थी, वो बहुत अच्छी अच्छी पोम्स बनाती थी। तो यहाँ पर सैन ने सजेस्ट किया एन को कि तुम्हें एक ऐसे लिखना चाहिए इन वर्ड्स, मतलब पोएट्री, एक ऐसे लिखो जिसको तुम पोएट्री के फॉर्म में रिप्रेजेंट करो सबके आगे, और वहां पर तुम लोग स्वैन और डकलिंग्स के एग्जाम्पल दो। स्टोरी में क्या बोला गया था? स्टोरी में बच्चे ये बोला गया था कि यहाँ पर जो डकलिंग्स थे वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं? डकलिंग्स यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों को, और स्वैन को कौन रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पर? मिस्टर कीजिंग। जिस तरीके से स्वैन को बच्चों की आवाज़ अच्छी नहीं लग रही थी कीजिंग की, वैसे ही मिस्टर, सॉरी, बच्चों की, वैसे ही यहाँ पर मिस्टर कीजिंग को अपनी क्लास में बोलते हुए बच्चे, जिसके अंदर एन भी एक थी, उसकी आवाज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। For whom was Anne's birthday present and why? तो एन किसके बर्थडे प्रेजेंट के फॉर्म में फॉर्म में गई थी? तो बच्चे एन की पूरी की पूरी फैमिली जो थी ना वो लोग हॉलैंड शिफ्ट हो गए थे। कहाँ शिफ्ट हो गए थे? हॉलैंड शिफ्ट हो गए थे। क्यों हो गए थे? बिकॉज उस समय पे यहाँ पर uh, what was that called basically, यहाँ पर वो एथनिक क्लेंजिंग चल रही थी, यहाँ पर वो ज्यूइश एंड नाजीज का, हिटलर का रूल चल रहा था। So all the Jewish people had to go away to some other place. तो सबसे पहले फादर गए थे, फादर के पीछे मदर गई थी, मदर के पीछे हमारी गई थी मार्गोट द एल्डर सिस्टर, उसके पीछे गई थी एन फ्रैंक। और यहाँ पर ये लिखा जाता है बर्थडे किसका, एन किसकी बर्थडे प्रेजेंट थी, वो देखो Anne was a birthday present, ठीक है, यहाँ पर लिखा गया है। वो किसके लिए अपनी प्रेजेंट थी? वो अपनी सिस्टर के लिए प्रेजेंट थी, बिकॉज पूरी की पूरी फैमिली हॉलैंड चली गई थी, अभी सिर्फ एन का आना बाकी था। तो एन का वहां पर आना was a kind of a surprise for her sister. आगे देखते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, according to the poet how can the reader discern if the beast he has met is the Bengal tiger. बेटा डिसर्न का मतलब है फाइंड आउट, कि हमारे पोएट के अकॉर्डिंग एक आदमी कैसे फाइंड आउट कर सकता है कि जिनसे वो मिले हैं वो एक बंगाल टाइगर है। तो Bengal tiger he has When he eats him, when he leaps at him, when he roars at him या when he hugs, hugs him. तो बच्चे लीप कौन करता है? लीप करता है लेपर्ड। बाकी आप देखेंगे सब लाइन सेम है। रोर करता है बच्चे लायन, आपका एशियाटिक लायन। हग करता है बच्चे बियर। तो कोई भी ऐसा एनिमल जो हमारे पोएट को खा जाएगा या जो भी उस एनिमल के सामने है उसे खा जाएगा, तब आपको पता लगेगा कि वो एक बंगाल टाइगर है। ये एक बहुत ही रॉयल एनिमल है बच्चे, जिसकी बॉडी के ऊपर येलो बॉडी के ऊपर स्ट्राइप्स है, ठीक है, जिसकी येलो बॉडी के ऊपर क्या है, जिसकी येलो बॉडी के बॉडी के ऊपर धारियाँ हैं। तो ऑप्शन ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। अगला सवाल देखिए, वो कहते हैं how would you recognise a leopard. बच्चे लेपर्ड का हमने अभी पहले क्या देखा, लेपर्ड के नाम में है लेप। लेप का मतलब होता है कूदना, आपके ऊपर लीप करना, आपके ऊपर जंप करना। तो बच्चे आप लोगों को पता है कि जब कोई भी एनिमल आप पर लीप करेगा, जब कोई भी एनिमल आप पर जंप करेगा, तो उसके जंप करने का मतलब है कि वो क्या है, वो एक लेपर्ड है। तो ऑप्शन सी बच्चे यहाँ पर आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। I hope सब बच्चों ने सही आंसर पहचान लिया होगा। अगला सवाल देखते हैं। According to the poet which animal comes with merry smiles. तो यहाँ पर वो हमारे पोएट बताते हैं कि हमारे पास दो ऐसे एनिमल्स हैं जो काफी फेक इमोशंस के साथ आपके सामने आते हैं। वो कौन से कौन से एनिमल्स हैं बच्चे? आपके सामने फेक इमोशंस वाले दो एनिमल्स हैं। आप लोगों को ये दोनों एनिमल्स के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहले बच्चे आपके पास आते हैं हाइनास, जो आपको फेक स्माइल देते हैं। जब वो आपको मारने वाले होते हैं उससे पहले वो झूठी हँसी हँसते हैं। और दूसरे होते हैं बच्चे आपके पास क्रोकोडाइल्स। क्रोकोडाइल्स क्या करते हैं, इनके होते हैं फेक टीयर। जैसे बचपन में आपको अभी भी सब लोग या कभी भी आप लोगों ने सुना होगा किसी को बोलते हुए, ये तो मगरमच्छ के आँसू रो रहा है। अब ये मगरमच्छ के आँसू बच्चे कहाँ से आए हैं? मगरमच्छ के आंसुओं को ना असली आँसू नहीं माना जाता, मगरमच्छ के आंसुओं को नकली आँसू माना जाता है। इट बिलीव्स कि अगर मगरमच्छ रो रहा है तो वो आपका पागल बनाने के लिए रो रहा है, उसके आँसू के पीछे बिल्कुल भी कोई भी सच्चाई नहीं है। There is no reality behind the आँसू ऑफ या behind the emotions of a crocodile, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चे मेरी स्माइल्स के साथ, झूठी हँसी के साथ कौन आते हैं? हाइनाज आते हैं। और ये बच्चे एनिमल ऑफ प्रे है, ठीक है। इन्हें बीस्ट ऑफ प्रे कहा गया है हमारी पोम के अंदर, यानी ये वो एनिमल्स हैं जो शिकार करके खाना खाते हैं, शिकारी, ठीक है, ये वो शिकारी एनिमल्स हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। Does dying really rhyme with the word lion? Can you say it in such a way that it does? तो वो कहते हैं क्या डायन एक्चुअली लायन से मैच करता है? तो भैया जहाँ पर भी यस लिखा है ना, सबसे पहले तो उसको काट दो, बिकॉज आप बोल के देखो डाइंग, डाइन और लायन, डायन और लायन, लायन और डायन का पास पास है लेकिन राइमिंग नहीं है इन दोनों के बीच में। तो बच्चे आइए ऑप्शंस देखते हैं। No dying does not rhyme with lion. If you pronounce the word lion as lion then probably it would not rhyme with the word dine. नहीं तो तब वो राइम करेगा। तो वो कहते हैं no dying does not rhyme with lion, if you pronounce the word as lion lying then probably rhyme with the word dying. तो बच्चे ये ऑप्शन करेक्ट होगा कि नहीं डाइंग। बेटा जब यहाँ पर कोई भी वर्ड के लास्ट में ये वाला साइन लगा दिया जाता है इसका मतलब वहां पर जी है। मान लो मैं आप लोगों को ऐसे ऑप्शन दे देती हूँ, ये स्माइलिंग, तो मेरे स्माइलिंग का मतलब क्या है? इस वर्ड का मतलब है आप स्माइलिंग लिखना चाह रहे हो, ठीक है। ये लास्ट में से जी हटाने का एक तरीका होता है। तो वो कहते हैं कि यहाँ पर अगर लायन में से लाइन लिख दिया जाएगा उसको, तब हम मान सकते हैं कि वो राइम करेगा, एल्स ये राइम यहाँ पर नहीं कर सकता। तो ऑप्शन बी बच्चे आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आता है बच्चे Amanda के पोम में से। लाइन है आई एम एन ऑर्फन से लेकर फ्रीडम इज स्वीट तक, और वो पूछते हैं how are silence and freedom valued here. तो यहाँ पर हमारी जो लड़की है एन, वो एन नहीं सॉरी Amanda, वो यहाँ पर अपने आप को इमेजिन करती है एक ऑर्फन के रूप में, अपने आप को इमेजिन करती है एक अनाथ लड़की के रूप में, क्योंकि वो अपनी मम्मा की बातों से इतना परेशान होती है कि वो अपने आप को एक अनाथ लड़की के रूप में इमेजिन करती है, अपने आप को मानती है कि वो बिल्कुल अनाथ है। तो जब वो ये मानती है कि वो बिल्कुल अनाथ है, इस चीज़ को मानने के बाद वो ये इमेजिन करती है कि वो एक सड़क पर घूम रही है नंगे पैर और अपने पैरों से मिट्टी के ऊपर कुछ डिजाइन्स बनाती चल रही है। और यहाँ पर वो कहती है the silence is golden and the freedom is sweet. क्या बोलती है वो? बोलती है silence is golden and freedom is sweet. वो क्या बोलती है? साइलेंस इज गोल्डन, साइलेंस को वो गोल्डन बोलती है। गोल्डन का मतलब हो गया बच्चे प्रीशियस, बहुत ज़्यादा कीमती आप जिसे कहते हो। और फ्रीडम को वो कहती है स्वीट, कि फ्रीडम जो है वो बहुत ही स्वीट है, बड़ी ही मीठी मीठी है। तो यहाँ पर बच्चे पहला ऑप्शन कहता है she realises that silence is golden, चलो पहला पॉइंट तो मैच करता है। And freedom is the greatest virtue in the world. बच्चा वर्च्यू का मतलब आप कह सकते हो कि यहाँ पर इमोशन, हाँ इमोशन ही कह सकते हो कि जो फ्रीडम है वो सबसे बेस्ट इमोशन है जो एक इंसान महसूस करता है। दूसरा, she realises freedom is golden, नहीं फ्रीडम गोल्डन नहीं है बच्चे। She needs to speak up that for the freedom depends on it, नहीं यहाँ पर she realises she will not be free she until she breaks the silence, तो बिल्कुल नहीं बचे। साइलेंस एंड फ्रीडम की बात हो रही है यहाँ पर, तो यही ऑप्शन जाएगा कि साइलेंस उसके लिए गोल्डन है और फ्रीडम उसके लिए ग्रेटेस्ट वर्च्यू है, यानी ग्रेटेस्ट इमोशन है जिसको वो महसूस करना चाहती है। और वो कहती है कि अगर मेरे पेरेंट्स ना हो और मैं खुद अपनी ज़िंदगी जी हूँ तो साइलेंस, मेरी ज़िंदगी में जो साइलेंस होगा वो बहुत प्रीशियस प्रीशियस होगा, क्योंकि वो एक ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ होगी जो मैंने कभी एक्सपीरियंस नहीं की है मेरे घर वालों की वजह से। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं बच्चे। यहाँ पर अगेन यहाँ पर है I am an orphan and the freedom is sweet. यहाँ पर वो क्या करना चाहती है? यहाँ पर बच्चे जब बात होती है ऑर्फन बनने की तो एन क्या करना चाहती है? आप टाइम लीजिए, आंसर बताइए।
तो बच्चे जब बात होती है एन की, और एन के रिगार्डिंग किस चीज के बारे में, जब एन की बात होती है कि वो ऑर्फन बन के घूमना चाहती है, क्या कर बन के घूमना चाहती है, वो ऑर्फन बन के घूमना चाहती है। तो ऑर्फन बन के बच्चे she wants to roam on the streets, वो स्ट्रीट्स के ऊपर घूमना चाहती है, ठीक है। उसका क्या मन है, वो स्ट्रीट्स में घूमना चाहती है। जब वो अपने आप को बच्चे मरमेड इमेजिन करती है तो वो अपने आप को चाहती है कि वो स्विम करे सी में, स्विम इन द सी। और सबसे लास्ट आता है बच्चे रैपंजल। जब वो अपने आप को रैपंजल प्रिंसेस इमेजिन करती है तब वो चाहती है कि वो अकेले एक टावर में रहे जहां पर उसको कोई भी डिस्टर्ब करने वाला नहीं हो। और ये सारी के सारी चीज़ें बच्चे वो हैं जो वो अपने आसपास देखती है और वहाँ से अपनी इमेजिनेशन ग्रास्प करती है। तो बच्चे वो जब ऑर्फन है तो वो स्ट्रीट्स में फ्रीली घूमना चाहती है without any control, she does not want anybody to control her. Option B आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। अगले दो लास्ट सवाल बचे Amanda में से अगला सवाल आता है I am Rapunzel से लेकर माय ब्राइट हेयर तक, what decision does she take about her hair. तो देखिए बच्चे, अगर आप बात करते हैं किसकी, अगर आप बात करते हैं रैपंजल की कहानी की, तो आप लोगों को पता होगा कि रैपंजल कौन थी। रैपंजल एक प्रिंसेस थी। तो बेसिकली उस प्रिंसेस के ज़िंदगी में एक विच थी and the witch wants to use that princess for her own benefit. तो उसको क्या किया गया था, एक बहुत ऊंचे से टावर में उस लड़की को बिठा दिया गया था। यहाँ पर एक छोटी सी विंडो थी और उस टावर का कोई गेट भी नहीं था। अब जब उस लड़की को उस टावर में बिठाया जाता है, every day her lover used to come there, उसके लड़की का जो लवर था वो वहां आता था। अब क्योंकि कोई गेट नहीं है नीचे, तो लवर लड़की क्या करती थी, she used to throw down her hair. वो क्या करती थी, अपने जो बाल थे ना, क्योंकि उसके बाल बहुत लंबे थे, तो वो क्या करती थी, वो अपने बाल जो थे ना वो यहाँ से नीचे फेंक दिया करती थी। And the person, the man she used to love, वो उसके बालों को क्लाइंब करके, the man used to climb that you know, uh, tower by the help of her hair. उसके बालों की एक रोप बनाकर, उसके बालों की रस्सी बनाकर वो जो आदमी था वो ऊपर आ जाया करता था। And then both of them you know had a good time. अब इस चीज़ को उसकी मम्मी को अच्छा नहीं लगता था, जो उसकी विच थी, she does not like that thing, ठीक है, she did not like that thing, sorry. तो उसकी मदर को वो चीज़ अच्छी नहीं लगती थी। तो लेकिन यहाँ पर हमारी जो Amanda है वो ये कहती है कि भैया मैं तो रैपंजल जैसे अपने बाल नीचे कर दिया जाती थी, कर दिया करती थी लोगों को बुलाने के लिए, मैं तो वो भी नहीं करूँगी, because मुझे मेरी ज़िंदगी में पीस चाहिए, मुझे मेरी ज़िंदगी में क्या चाहिए, एक वर्ड वहाँ पर लिखा है बच्चे, ट्रैंक्विलिटी। वो कहती है मुझे मेरी ज़िंदगी में ट्रैंक्विलिटी चाहिए, मुझे मेरी ज़िंदगी में पीसफुलनेस चाहिए, मेरे को कोई शोरगुल नहीं चाहिए, मुझे अपनी मम्मी की कोई बातें नहीं चाहिए। तो वो कभी भी अपने बाल नीचे नहीं करेगी। ऑप्शन बी आपके क्वेश्चन का सही जवाब होगा। ठीक है भाई, I hope यहाँ तक सब बच्चों ने सही आंसर चूज कर लिया होगा। आखिरी सवाल बच्चे, What kind of life did Rapunzel live? तो बच्चे रैपंजल कैसी थी? She led a peaceful life in a tower in which she was imprisoned by a witch. Although उसे एक चुड़ैल ने, एक विच ने पकड़ा हुआ था, लेकिन वहां पर फिर भी वो बहुत ही पीसफुल लाइफ जीती थी। और अगर कहीं ना कहीं हम देखें यहाँ पर Amanda ने अपने आप को रैपंजल इमेजिन किया है, तो हो सकता है कि उसने अपनी मदर को भी विच से कंपेयर किया हो। अगर वो अपने आप को रैपंजल मान सकती है तो वो 110% अपनी मदर को विच भी मान सकती है। ठीक है भैया, तो यहाँ पर आकर बच्चे हमारे 15 क्वेश्चंस हो जाते हैं खत्म। आप लोगों के पास सारे क्वेश्चंस के आंसर्स हैं, आप लोगों को चेक करना होगा कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन के सही आंसर दिए हैं। चलिए अब बढ़ते हैं बच्चे हम लोग from diary of Anne Frank के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। अब यहाँ पर सब बच्चे बहुत ध्यान लगाकर बात को सुनेंगे और क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। पहला क्वेश्चन क्या कहता है आप लोग पढ़ सकते हैं। बच्चे पहला सवाल कहता है what made writing a diary a strange experience for Anne. अब ये बच्चे बिल्कुल बुक की स्टार्टिंग स्टार्टिंग का सवाल है कि डायरी लिखना एन फ्रैंक के लिए एक स्ट्रेंज एक्सपीरियंस क्यों था। तो बच्चे इसके तीन रीजन है, आंसर देखने से पहले याद रखना, आप लोगों को खुद याद रखना है। एन फ्रैंक एक तेरह साल की लड़की थी जिसको उसके फादर ने उसके बर्थडे के ऊपर एक डायरी गिफ्ट करी थी। अब क्योंकि उसका कोई दोस्त नहीं था, remember she had no friends, जो क्लोज फ्रेंड्स जिनसे वो अपने मन की बातें शेयर कर पाए, that is why she decided to write a diary. अब वो कहती है कि writing a diary was a strange thing for me, first of all because वो कहती है ना तो मैं और ना ही कोई और बड़े होकर मेरी एक तेरह साल की लड़की ने अपनी डायरी में क्या लिखा है उसको पढ़ना पसंद करेगा। और वो कहता है आज से पहले मैंने कभी भी कोई डायरी नहीं लिखी है। तो दो रीजंस तो ये हो गए, और तीसरा वो कहती है कि इस डायरी को मैं इसीलिए लिख रही हूँ क्योंकि मेरा कोई दोस्त नहीं है, तो मेरे पास और कोई तरीका नहीं है अपने मन के इमोशंस को बाहर वेंट आउट करने का, अपने मन के इमोशंस को प्रेजेंट करने का, सामने रखने का, इसीलिए मैंने डायरी लिखने का फैसला किया है। तो वो कहती है writing a diary is a strange experience for Anne because she had never written anything before, because इनसे पहले उसने कभी भी कुछ भी नहीं लिखा था। इन एडिशन she thought कि आगे जाकर लाइफ में इंक्लूडिंग हरसेल्फ, एन खुद कहती है कि कोई भी इंटरेस्टेड नहीं होगा in the musings of a thirteen year old girl. ठीक है, अब यहाँ पर वो कहते हैं किसी को भी इंटरेस्ट नहीं होगा एक तेरह साल के बच्चे की जिंदगी में क्या क्या चीजें चल रही हैं। ऑल्सो she had, उसके पास और कोई पक्का दोस्त नहीं था, no close friend to lift things, उसके मन में कुछ बातें थी जो उसको सता रही थी, lift things off her chest. ठीक है, उसकी ज़िंदगी में कुछ ऐसी बातें थी जो उसको सता रही थी, कुछ ऐसी बातें थी जो उसको परेशान कर रही थी, एंड क्योंकि उसकी ज़िंदगी में कोई था नहीं, कोई क्लोज फ्रेंड उसकी बातों को सुनने के लिए, और कहीं ना कहीं उसे अपने इमोशंस वेंट आउट करने थे, तो इस वजह से she was forced to write a diary, she was prompted to write a diary. तो इसीलिए उसने डिसाइड किया कि देखो कोई दोस्त तो है नहीं, इससे अच्छा एक डायरी ही लिख लेता हूँ, लिख लेती हूँ, कम से कम कहीं ना कहीं तो अपने इमोशंस को रख पाऊंगी। अगला सवाल, why does Anne say that she does not have a friend? अब एक तेरह साल का बच्चा है यार, थर्टीन इयर्स में क्या आपका कोई दोस्त नहीं था? एन फ्रैंक कहती है कि मेरी कोई दोस्त नहीं थी, लेकिन क्या सच में उसका कोई दोस्त नहीं था? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एन फ्रैंक खुद कहती है कि मेरी ज़िंदगी में मेरे पेरेंट्स हैं, ठीक है, मेरे फ्रेंड्स हैं, some thirty people I can call friends, ठीक है। वो कहती है मेरे पास लविंग आंट है, मेरे पास बहुत अच्छी फैमिली है, लेकिन वो सब क्या है, वो सब दिखावटी चीज़ें हैं, वो सब सरफेस की चीज़ें हैं। क्योंकि एन फ्रैंक कहती हैं कि रियलिटी में, in my real life I have no real friend, मेरा कोई सच्चा मित्र नहीं है। तो वो कहती है Anne says she does not have a friend because to her friend is someone who is very close to the heart. वो कहती है कि भैया मेरा कोई दोस्त नहीं है, बिकॉज दोस्त क्या होते हैं, दिल के करीब होते हैं, जिनके ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हो, ठीक है, जिनके ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हो। However she was not alone, उनके पास एक लविंग फैमिली थी, पेरेंट्स थे, एक एल्डर सिस्टर थी, friends with whom she has a good time, some thirty friends, ठीक है, और एक दो भी नहीं, कुछ तीस बच्चे थे क्लास के जिसके साथ वो काफी अच्छा टाइम स्पेंड करती थी। लेकिन what she was missing in her life was a real best friend. उनकी जिंदगी में जो एक चीज नहीं थी वो थी उनके सच्चे मित्र। उनको वो सच्चा मित्र ही चाहिए था कि भैया वो एक ऐसा इंसान हो मेरी जिंदगी में जिसके से मैं वो सारी बातें कर सकूं जो भी मेरे मन में आ रही हूँ, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, how was Anne's relationship with her father, support the answer with textual evidences. Anne का रिलेशन उनके पापा के साथ कैसा था, पोम के थ्रू आप रिप्रेजेंट करके बताइए। तो बच्चे जब एन अपनी डायरी लिखना शुरू करती है तो वहां पर वो ये कहती है कि देखो मैं अपनी डायरी में डायरेक्टली कहानी के ऊपर नहीं कूदूंगी, बिकॉज मेरी डायरी के अंदर कहानी पर कूदना बिल्कुल वैसा ही हो गया कि आपने पहले कोई इंट्रोडक्शन नहीं दिया और मेन पॉइंट के मुद्दे की बात पर आ गए। ही सेज इस she says इस तरीके से, क्योंकि डायरी को मैंने अपना दोस्त माना है और दोस्त को पहले आप बैकग्राउंड स्टोरी बताते हो, इसीलिए मैं भी अपनी ज़िंदगी की बैकग्राउंड स्टोरी बताऊंगी। तो जब एन फ्रैंक अपनी ज़िंदगी की बैकग्राउंड स्टोरी बताने लगती हैं तो वहां पर एन फ्रैंक बताती हैं कि एन फ्रैंक के जो फादर थे, शी लव्ड हर फादर। वो कहती हैं he was the most loving father she had, ठीक है। एन का काफ़ी स्ट्रॉन्ग और काफ़ी लविंग बॉन्ड था अपने पापा के साथ, ठीक है। She admired him a lot, वो अपने पापा को बहुत पसंद करती थी, उनकी बहुत तारीफ करती थी, ठीक है। एज अ इंसान वो उनकी तारीफ करती थी, उनको बहुत पसंद करती थी कि उसके पापा काफ़ी अच्छे दिल के हैं। He was an excellent father because वो अपनी डायरी में ये भी लिखती है अपनी डायरी में कि my father is the most adorable father I have ever seen. He says कि मेरे पापा दुनिया के सबसे प्यारे पापा हैं और उनसे प्यारे पापा मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी नहीं देखे, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चे ये दिखाता है कि she had a very good relationship with her father. तो आप लोग ये लिख सकते हो, she had a great bond with her father. ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मिस्टर कीजिंग कौन थे? ठीक है, बहुत जरूरी सवाल है। मिस्टर कीजिंग कौन थे और वो एन से अनॉयड क्यों थे? एन से वो क्यों चिढ़े हुए थे? एन ने ऐसा क्या किया था कि एन से वो चिढ़े हुए थे और एन को उन्होंने क्या करने को कहा? तो देखो भैया, मिस्टर कीजिंग जो थे ना, वो Anne Frank के बहुत सारे टीचर्स में से एक थे। और कौन से सब्जेक्ट के टीचर थे? मैथमेटिक्स के टीचर थे, जिनके लिए बच्चे वो एक वर्ड यूज करती है, ओल्ड फोगी। फोगी का मतलब होता है बच्चे एक ऐसा इंसान जो थोड़े पुराने ख्यालात का होता है, तो वो अपने टीचर को ओल्ड फोगी बोलती है। He was a strict disciplinarian and did not permit any disruption during the class. वो बड़े ही स्ट्रिक्ट थे और उन्हें अपनी क्लास में कोई भी डिस्ट्रप्शन, कोई भी शोरगुल, हल्ला गुल्ला पसंद नहीं था। लेकिन एन हमेशा उनकी क्लास में बातें कर, बातें करा करती थी एंड वो उस बात से बहुत चिढ़ते थे। तो बहुत सारी वार्निंग्स के बाद उन्होंने सबसे पहले उसे एक ऐसे एक निबंध लिखने को दे दिया, और चैटर बॉक्स। चैटर बॉक्स का मतलब होता है बच्चे बात करने वाला, a person, a talkative person basically, एक बहुत बातूनी person, a talkative person as an extra homework, ताकि वो उसको सबक सिखा सके। Anne Frank को यहाँ पर सबक देने के लिए, Anne Frank को समझाने के लिए कि बेटा जो तुम कर रहे हो वो गलत है, तुम्हें चुप हो जाना चाहिए। एक काफ़ी पॉजिटिव मेजर था ये बच्चे। ये कैसी पनिशमेंट थी? ये क्लास में खड़ा होकर ह्यूमिलिएट करने वाली पनिशमेंट नहीं थी। जो मिस्टर कीजिंग ने दिया था वो काफ़ी पॉजिटिव पनिशमेंट थी। ठीक है, आप लोग याद रखेंगे बच्चे वो कैसी पनिशमेंट थी, वो पॉजिटिव पनिशमेंट थी। अब बच्चे बढ़ते हैं हमारे दो लॉन्ग क्वेश्चंस की तरफ। पहला सवाल है, was Anne right when she said the world would not be interested in the musings of a 13 year old girl? तो बच्चे ये लॉन्ग क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी में से ही उठाया गया है, जिसके अंदर बोला गया है कि क्या एन ने सही बोला था कि दुनिया तेरह साल की बच्ची की कहानी में इंटरेस्टेड नहीं होगी? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बच्चे। जब एन ने अपनी डायरी लिखना शुरू किया था, उसे नहीं पता था दुनिया में होलोकॉस्ट होगा, उसे नहीं पता था जो हिटलर है वो क्या-क्या दुर्व्यवहार कर सकते हैं, उसे नहीं पता था कि वो पंद्रह साल की एज में अपनी ज़िंदगी खो बैठेंगी। उन्हें कुछ नहीं पता था उनकी ज़िंदगी में क्या होने वाला है। उन्होंने एक नॉर्मल बच्चे की तरह अपनी ज़िंदगी में एक डायरी को लिखना शुरू किया और उन्हें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि ये डायरी कोई पढ़ेगा, और दूसरी तरफ वो चाहती भी नहीं थी कि उनकी कोई डायरी पढ़े। एक सेकेंड दीजिए, वो चाहती भी नहीं थी कि उनकी कोई डायरी को पढ़े, एंड क्योंकि जब वो चाहती ही नहीं थी उनकी डायरी कोई पढ़े, तो इसीलिए उन्हें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि दुनिया में कभी उनकी डायरी को इतनी इंपॉर्टेंस भी मिलेगी जितनी अभी मिल रही थी। अब एक सेकेंड देना। यस, तो एन के हिसाब से उसे बिल्कुल भी नहीं लगता था कि उसकी डायरी को इतनी इंपॉर्टेंस मिलने वाली है। तो बच्चे Anne Frank ने अपनी डायरी लिखना तब शुरू किया था जब वो अपनी फैमिली के साथ छुपी हुई थी और अपने चार दोस्तों के साथ, जब जर्मनी ने इनकी जगह पर ऑक्यूपाई कर लिया था वर्ल्ड वॉर के दौरान। ये डायरी उन्हें उनके थर्टींथ बर्थडे के लिए दिए गई थी और इन्होंने अपनी ज़िंदगी में बारह जून नाइनटीन फोर्टी के बाद, यानी अपने थर्टींथ बर्थडे के बाद कहानियां लिखना शुरू किया था। और उनकी फाइनल एंट्री जो थी वो 1 अगस्त 1944 की है। ये बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है, अगर आप अपने आंसर में यूज करते हो तो ज्यादा नंबर मिलेंगे। जब एन ने अपनी डायरी शुरू करी थी तो उन्होंने ये बोला था कि कोई भी तेरह साल की बच्ची की म्यूजिंग्स को, यानी तेरह साल की बच्ची की जिंदगी में क्या हो रहा है उन सब चीजों को पढ़ना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेगी। एंड उसको ये लगता था कि बाद में शायद ये चीजें इतनी बचपने में की जा रही हैं, शायद ये चीजें इतनी बचकानी है कि बड़े होकर Anne Frank भी इन चीजों के ऊपर ध्यान नहीं देंगी, ठीक है, इंटरेस्टेड इन it. However ये डॉक्यूमेंट उनके मरने के बाद एक यूनिक रिकॉर्ड बन के रह गया जिसको डच लैंग्वेज से कन्वर्ट किया गया बाकी लैंग्वेजेस में, और दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाली किताबों में से इनकी लिखी हुई पर्सनल डायरी बनी। अब ऐसा क्यों हुआ बेटा? क्योंकि उस समय जब होलोकॉस्ट हुआ, उस समय जब ज्यूज को मारा जा रहा था, तो उस टाइम पे हमारे पास पर्सनल रिकॉर्ड्स की कमी थी, हमें नहीं पता लोगों के साथ क्या हुआ या क्या नहीं। तो उस समय पे Anne Frank की जो डायरी थी ना, वो एक पर्सनल रिकॉर्ड का एग्जाम्पल बन के हमारे सामने आई। उनके फादर ने Anne Frank के मरने के बाद इस डायरी को पब्लिश करवाने की, की बारे में सोचा जब उन्होंने अपनी बेटे की डायरी को पढ़ा, और उसके बाद वो ये डायरी पब्लिश कराते हैं। And as you can see कि आज आपके सिलेबस तक में इसके क्वेश्चंस आते हैं। तो वो कहते हैं बहुत सारी film, television shows, theatrical productions वगैरह इस डायरी के ऊपर बेस्ड हैं। Described as the work of a mature and insightful mind. ये जो डायरी है, Anne Frank को लगता था कि वो बहुत छोटी बच्ची है, लेकिन जब इस डायरी को पढ़ा गया तो लोगों का कहना यह है कि जिस बच्ची ने इस डायरी को लिखा है वो बहुत ही मैच्योर, बहुत ही समझदार लड़की थी, और उस समय पे नाजी कंट्रोल के अंदर इन यहूदियों के साथ या ज्यूज के साथ क्या क्या दुर्व्यवहार हो रहा था वो डायरी में सब कुछ लिखा गया है। एंड जो अपनी डायरी को प्यार से किटी बुलाती थी वो एक ऑर्डिनरी डायरी नहीं है, वो एक ऑर्डिनरी राइटिंग नहीं है, लेकिन वो दुनिया का एक बहुत जाना माना क्रिएटिव वर्क है जिसने लोगों के मन में, सारे ग्रुप में, सारी नेशनैलिटीज में, सारे के सारे लोगों के मन में इस कहानी के लिए एक इंटरेस्ट दिलाया, एक इंटरेस्ट जगाया कि नाजी, वो नाजीज ने हिटलर के जो रूल के अंडर थे उन्होंने ज्यूज के साथ क्या क्या किया। तो Anne Frank ने जब ये बोला कि मेरी डायरी मुझे नहीं लगता कोई बाद में पढ़ेगा, ये बात बिल्कुल गलत थी, because Anne Frank की डायरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है इवन आज के वर्ल्ड में भी और प्लस आपके सिलेबस में भी। तो हम ये कह सकते हैं कि एन ने वो जो लाइन बोली उसको भी एक्सपेक्टेड नहीं था कि उसकी डायरी के साथ ऐसा कुछ भी हो सकता है। अगला सवाल बच्चे भाई आता है अपने father, grandmother, mister Kuperus and mister Keesing को लेकर Anne Frank के मन में क्या क्या ख्याल थे। तो बच्चे ये एन की जिंदगी में रहने वाले कुछ अलग अलग इंपॉर्टेंट लोग हैं जिनके बारे में हमने पढ़ा। सबसे पहले एन के फादर के बारे में बच्चे हमें पता है कि एन के रिलेशन अपने फादर के साथ बहुत अच्छे थे। फादर के बाद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर Anne Frank के लिए कोई था बच्चे तो वो उनकी ग्रैंड मदर थी, जिनसे उन्हें बहुत बहुत ज्यादा लगाव था। वो क्यों था इतना ज्यादा लगाव अपनी दादी से? क्योंकि जब उसके पापा और मम्मा चले गए थे हॉलैंड के लिए तो उसके बाद मार्गोट उनकी बड़ी बहन और Anne Frank दोनों के दोनों कहाँ पर रुके थे? ये अपनी दादी के साथ रुके थे एशन नाम की एक जगह में जो जर्मनी में हुआ करती थी। इसने बहुत लंबी साल, चार साल तक ये ऐसे अपनी दादी के साथ रही। तो तब तक बचपन में दादी के साथ रहकर Anne Frank के रिलेशंस बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए। और इनफैक्ट Anne Frank की डायरी लिखने का एक बहुत बड़ा रीज़न उसकी दादी की डेथ थी। 1942 के जनवरी में उनकी दादी की डेथ हो जाती है और उनकी दादी की डेथ को याद रखते हुए Anne Frank क्या करती हैं, उनके लिए एक कैंडल भी लगाती हैं अपने केक के ऊपर। और वो ये भी कहती हैं कि दादी के जाने के बाद मेरी ज़िंदगी में जो खालीपन है, क्योंकि मेरे पास कोई दोस्त नहीं है अपने मन की बातों को शेयर करने के लिए, तो मैं डायरी लिखना शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर बच्चे सबसे पहले बात होती है एन के फादर की। उनको वो मोस्ट अडोरेबल फादर बोलती है। वो अपने ग्रैंड मदर को बहुत ज़्यादा पसंद करती है, बहुत प्यार करती है और बहुत खुशी से रहती है उनके साथ, even at the tender age of four. भले ही जब वो एक बहुत ही छोटी उम्र में थी, चार साल की एज में थी, वो भी तब जब उसे पता है कि उसके पेरेंट्स किसी और देश में हैं, जो अभी किसी और जगह पर जा चुके हैं। एमिग्रेट का मतलब होता है बच्चे मूव आउट, जो अपने देश से बाहर निकलकर किसी और देश में जाकर रहने लग गए हैं। उसके बाद आती है उसकी हेड मिस्ट्रेस, उसकी प्रधान अध्यापिका, यानी उसके स्कूल में जो एक टीचर पढ़ाती थी उनको, मिसेस क्यूपरस। वो she was, अब जब उनसे, अब उनके साथ वो क्लास के साथ जब वो अलग ग्रेड में जाती हैं, अपने फोर्थ ग्रेड के बाद जब वो बड़ी क्लास में जाती हैं, तो उनके साथ उनका जो बिछड़ाव था वो बहुत हार्ट ब्रेकिंग था। और वो ये कहती हैं कि इवन मैं और मेरी टीचर मिसेस क्यूपरस हम दोनों रो रहे थे। सिक्स्थ फॉर्म से जब वो जाती हैं, in the end of her sixth form, अपनी सिक्स्थ क्लास के एंड में जब वो कहती हैं कि मैं उनसे दूर हुई तो हम दोनों बहुत रो रहे थे, क्योंकि हम दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड थे। अब एक तरफ तो एन की लाइफ में थी उसकी मिस, उसकी हेड हेड मिस्ट्रेस जिनका नाम था मिसेस क्यूपरस, और दूसरी तरफ थे दूसरे मैथ्स टीचर जिनका नाम है मिस्टर कीजिंग, जिनके बारे में अभी हमने अभी अभी पढ़ा है कि मिस्टर कीजिंग कैसे थे। मिस्टर कीजिंग से एन की बिल्कुल भी नहीं पटती थी, because Ann class में बहुत ज़्यादा बातें करती थी और मिस्टर कीजिंग को एन का बात करना पसंद नहीं था। तो यहाँ पर आते हैं बच्चे उसके मैथ्स मैथमेटिक्स टीचर को, मिस्टर कीजिंग को, वो एक अनप्रिडिक्टेबल ओल्ड फोगी बोलती थी। वो कहते थे भैया इनके बारे में तो मैं अनुमान ही नहीं लगा सकती है क्या करेंगे, लेकिन स्टोरी के अंत में वो उनका भी दिल जीत लेती है। ये सारी चीजें दिखाती हैं कि Anne Frank एक यंग गर्ल थी जो दुनिया को अपने ही नजरिए से देखती थी, लेकिन एक बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक नजरिए से देखती थी, यानी आप कह सकते हो पॉजिटिविटी के साथ देखती थी। ठीक है, पॉजिटिवली वो, ओहो, और चीजों को कैसे देखती थी, पॉजिटिवली देखती थी। She was loving and appreciated about her elders. वो अपने बड़ों से बहुत प्यार करती थी, उनकी कर, उनके करे हुए चीज़ों का सम्मान करती थी, जिसकी वजह से वो उनके रिले, उसके रिलेशंस अपने बड़ों के साथ बहुत ज़्यादा अच्छे थे। ठीक है भाई, तो I hope यहाँ तक आप लोगों को Anne Frank के सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। और वो कहते हैं the bond with the people she loved and respected was very strong. ये दिखाता है कि एन बहुत मैच्योर थी, भले ही वो एक छोटी उम्र की लड़की थी, लेकिन उनमें समझदारी की कोई भी कमी नहीं थी। बच्चे यहाँ पर आप इनके लिए वर्ड यूज कर सकते हो समझदार, तो वो हो तो वो अच्छी खासी समझदार थी, तभी उनके रिलेशन बाकी लोगों के साथ इतने अच्छे हुआ करते थे। अब आते हैं बच्चे how to tell wild animals. बहुत बहुत आसान आसान क्वेश्चंस आते हैं कि कैसे एनिमल्स को आप कैसे पहचान सकते हो। तो बच्चे पहला सवाल आता है, अगर आप लोग के सामने एक एशियन लायन आ जाता है तो आप इसे कैसे पहचानोगे? वो कहते हैं सबसे पहले आपको कहाँ जाना पड़ेगा, आपको ईस्ट के जंगल में जाना पड़ेगा। ईस्ट का जंगल हो गया बेटा ईस्टर्न कंट्रीज के जंगलों में, यानी इंडिया वाले साइड के जंगलों में आना पड़ेगा शेर देखने के लिए। तो वो कहते हैं एशियन लायन, तो जैसा एशियन नाम है इसका मतलब यह है कि आपको एशिया में ही मिलेगा, यानी एशिया में भी स्पेशली इंडिया में ही मिलेगा। It is find in the wild forest of the eastern countries of the globe, यानी आपके जो इस तरफ हमारे ईस्ट वेस्ट, यानी आपको जो पूरब, I am not wrong if I am not wrong, जो पूरब दिशा के, पूरब दिशा का जो दुनिया है उस जगह में आपको ईस्टर्न ये एशियन लायन देखने को मिलेगा, क्योंकि ईस्टर्न जंगल्स जो है वो हैबिटेट है, या आप कह सकते हो कि वो घर है इन लायंस का। ये लायंस आपको इसी जगह पर मिलेंगे। और वो कहते हैं कि ये कहाँ मिल सकते हैं, जब आप कोई ट्रिप में आए हो इन फॉरेस्ट के तो आपको ये मिल जाएँगे। और वो कहते हैं आप इन्हें कैसे पहचानोगे, ये जब आप पर रोर करेंगे, ठीक है। वो कहते हैं और आप इन्हें कैसे पहचानोगे कि ये आपके सामने है, when they roar at you. वो कहते हैं जब आप पर वो दहाड़ेंगे तब आपको पता लग जाएगा कि आपके सामने जो खड़ा है वो एक एशियन लायन है। जब तक वो दहाड़ेगा नहीं आपको पता नहीं लगेगा, ऐसा नहीं है। लेकिन यहाँ पर हमारी पोम को थोड़ा सा पोइटिक बनाने के लिए, पोएम के अंदर थोड़ा सा और उस चीज़ को सुंदर बनाने के लिए यहाँ पर उन्होंने इस लाइन को बोला है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। तो बच्चे हमारे ना वर्ड होता है leapt, L E A P T, ठीक है। वर्ड की स्पेलिंग होती है लेप्ट और मतलब होता है बच्चे जंप करना। ये वर्ड होता है लेप्ट और इसका मतलब होता है जंप करना, लेकिन पोएम में बच्चे उसको लेप लेप करके लिखा गया है, एल ई पी करके लिखा गया है। तो वो कहते हैं यहाँ पर पोएट ने ऐसा क्यों किया? तो भैया पोएट ने लिबर्टी लिया लैंग्वेज के साथ, यानी पोएट ने फ्री यूज किया है, पोएट ने अपनी मर्जी से वर्ड्स को चेंज कर दिया है, जान के कुछ वर्ड को मिस स्पेल किया है, जहाँ पे मिस स्पेल की भी गलत स्पेलिंग है, मिस स्पेल किया गया है कुछ वर्ड्स को जानकर, ताकि वो लेपर्ड के टेम्परामेंट के ऊपर उसके नेचर के बारे में हमको बता सके। भैया कैसे? उन्होंने लेफ्ट वर्ड का यूज किया है इंस्टेड ऑफ लेफ्ट, मतलब उन्होंने ये करेक्ट वर्ड है और ये हमारे पोम में यूज करे जाने वाली स्पेलिंग है। वैसे ही लीप एंड लीप को उन्होंने लेप एंड लेप लिखा है, क्यों? ये सारे वर्ड जो है ना ये लेपर्ड वर्ड के साथ मैच करते हैं। अब आप लीप बोलो या लेप बोलो, अब लेप लेपर्ड से मैच करता है ना, लीप लेपर्ड से मैच नहीं करता। तो इसीलिए उन्होंने राइमिंग बनाने के लिए, पोएटिक डिस्क उसको थोड़ा सा फनी बनाने के लिए, ह्यूमरस बनाने के लिए पोएट ने क्या किया, उन्होंने लीप को चेंज करके लेप कर दिया, क्योंकि लेप जो है बच्चे वो लेपर्ड वर्ड की साउंड से मैच करता है और सुनने में भी अच्छा लगता है, ठीक है।
अगला सवाल देखते हैं। अब पोएट कहते हैं आप कि आप एक बियर को कैसे पहचानोगे? वो कहते हैं कि आप एक बियर को कैसे पहचानोगे कि आपके सामने जो एनिमल खड़ा है वो एक बियर है? तो वो कहते हैं बियर का जो बिहेवियर है ना वो डिस्टिंक्टिव है, यानी वो कहते हैं अगर आपको बियर को पहचानना है तो उसका बिहेवियर आपको थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलेगा। It is the habit of grasping its victim. वो कहते हैं उसकी आदत है कि वो अपने विक्टिम को, यानी अपना जो उसका शिकार है, अपने शिकार को वो दबोच लेता है, शिकार को वो पकड़ लेता है, जैसे जैसे झप्पी पा रहा हो उसको, ताकि वो उसको डरा सके या फिर उसको चोक कर सके, उसकी सांस रोक के उसको मार सके। और वो कहते हैं बियर जो है वो इसी तरीके से आपको हग करता रहता है तब तक जब तक आप मर नहीं जाते, till the threat is neutralised, मतलब पर्सन इज डेड, यानी जब तक उसका खतरा खत्म नहीं हो जाता, यानी जब तक इंसान मर नहीं जाता तब तक वो आपको दबाता रहता है, दबाता रहता है ताकि आप मर जाओ। तो वैसे तो वो मार, वो दबाता है, वो आपको हग नहीं करता, लेकिन यहाँ पर पोएम में हमारी टाइगर, सॉरी टाइगर नहीं, बियर से हमें मिलवाने के लिए उन्होंने इसको बहुत ही पोएटिकली बोला है और बोला है कि ये जो उसका तरीका है अपने विक्टिम्स को हग करने का, ये बड़ा ही ऑकवर्ड और बड़ा ही क्रूड है। बेसिकली कह सकते हो कि बड़ा ही निर्दयी तरीका है जिसको आप बियर हग कहते हो। अगर आपने कभी वर्ड सुना होगा, he gave me a bear hug, she gave me a bear hug. Bear hug का मतलब होता है टाइटली हग करना किसी को। तो आपका जो वर्ड है बियर हग, ये हमारे बियर से ही आया है, बिकॉज बियर एक इंसान को इतना टाइटली पकड़ लेता है, इतना टाइटली जकड़ लेता है कि वो मर जाए। ठीक है, आखिरी शॉर्ट सवाल बचे, कैमिलियन कैसे डिस्क्राइब करी गई है? कैमिलियन माने गिरगिट, गिरगिट माने जिंदगी के लोग। ठीक है, तो यहाँ पर बच्चे पोएट ने गिरगिट को भी डिस्क्राइब किया है। वो कहते हैं गिरगिट क्या है? गिरगिट एक छोटा सा क्रिएचर है। वो किसको रिजेंबल करता है? वो एक छिपकली को रिजेंबल करता है। गिरगिट और छिपकली देखने में बड़ी सेम सेम लगती हैं। वो कहते हैं लेकिन ना तो गिरगिट के कान होते हैं और ना ही गिरगिट की होती है शरीर पे विंग्स। अब अगर आपने छिपकली की अलग अलग प्रजातियां देखी होंगी तो उनके कान भी होते हैं और उनके विंग्स भी होते हैं। कई कई छिपकलियों के कमोडो ड्रैगन जैसे अगर आपने देखा हो या और भी छिपकलियां देखी हो तो। तो वो कहते हैं ना तो आपकी कमेलियन के कान होते हैं और ना ही इनके पंख होते हैं। And the ability to change its colour according to the background. लेकिन वो कहते हैं इनके शरीर पर एक चीज होती है जो लिजर्ड में नहीं होती। <coughs> सॉरी, वो कहते हैं कि यहाँ पर आपकी, आपकी जो कैमिलियन है वो क्या करती है? वो कहते हैं अगर आपको एक पेड़ पर कुछ भी नहीं दिख रहा, पेड़ की छाल पर, पेड़ के तने पर अगर आपको कुछ नहीं दिख रहा तो आप ये मान लीजिए कि वहां पर सौ प्रतिशत एक कमिलियन बैठी होगी, वहां पक्का ही है कि वहां पर कोई ना कोई गिरगिट जरूर होगी। तो बच्चे गिरगिट की अपनी एक खासियत होती है कि वो अपने आप को अपने आसपास के रंग के हिसाब से ढाल लेती है और दिखना बंद हो जाती है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि उसके पास एबिलिटी है, उसके पास क्षमता है अपने आप, आपको अपने बैकग्राउंड कलर से मैच करने में। It can easily blend itself with the surroundings. वो अपने आप को बहुत जल्दी ढाल लेती है अपनी सराउंडिंग्स के आसपास से, और वो कहते हैं उसके बाद उसकी प्रेजेंस को पहचानना बिल्कुल नामुमकिन जैसा हो जाता है। उसके बाद आपको कभी पता भी नहीं लगेगा कि वहां पर कोई कमिलियन थी भी सही। ठीक है भाई, तो आई होप यहाँ तक आपको बच्चे समझ में आ गया होगा। अब बच्चे सेम ही क्वेश्चंस हैं हमारे पास, जिसमें उन्होंने क्या किया है, उन्होंने सारे के सारे एनिमल्स को बोल दिया कि अब आप ये बता दो कि सारे एनिमल्स कैसे कैसे दिखाए गए हैं। तो सबसे पहले वो बोलते हैं अकॉर्डिंग टू द पोएट हम एक एशियन लायन को कैसे पहचान सकते हैं, एक बंगाल टाइगर को कैसे पहचान सकते हैं और एक लेपर्ड को कैसे पहचान सकते हैं। बच्चे ये सारे क्वेश्चंस हम लोग करते आए हैं, इस पोम में से ज्यादा सवाल आते नहीं हैं, लेकिन अगर आ गए तो उसके लिए हम आपको सब बताएंगे। तो क्योंकि हम कोई क्वेश्चन छोड़ने वाले नहीं है बच्चे, ताकि आप लोगों को पेपर में कभी कोई भी सवाल आ जाए तो उसको आप अच्छे से कर पाएं, उसको गलत ना करें। चलिए सवाल देखते हैं बच्चे। एशियन लायन के बारे में बात की जाती है, बंगाल टाइगर के बारे में बात की जाती है और लेपर्ड के बारे में बात किए जाते हैं। ये कहते हैं ये सारे फिरोशियस Wild Animals हैं। क्या है ये फिरोशियस Wild Animals हैं? यानी आप देखा जाए तो ये बहुत जितने भी एनिमल्स हैं ये सारे बहुत ही डरावने तो मैं नहीं कहूंगी, लेकिन बहुत ही ज़्यादा आक्रामक, बहुत ज़्यादा गुस्से वाले एनिमल्स हैं, जिनके सामने अगर आप आ जाओ तो वो आपको खा जाएंगे। ये सारे वाइल्ड बीस्ट ऑफ प्रे हैं, यानी ये सब शिकारी एनिमल्स हैं, ठीक है, जो बाकी एनिमल्स को मारते हैं अपने खाने के लिए। People usually living away from the forest can not identify them easily. तो पोएट कहते हैं कि जो लोग अलग रहते हैं इनसे वो शायद इन्हें पहचान ना पाए। तो हमारी जो पोएट है कैरोलिन वेल्स, उन्होंने ये पोएम बनाई जिसमें वो सारे एनिमल्स की अलग-अलग अपीयरेंसेस बताती हैं, जहां पर वो कहती हैं कि एशियन लायंस को पहचानना है तो पहले तो आप अपने ग्लोब की पूर्वी कंट्रीज में आ जाइए, ईस्टर्न कंट्रीज में आ जाइए, क्योंकि ये एनिमल्स आपको वहां पे मिलेंगे। ये बहुत बड़े होते हैं, विशाल होते हैं, ठीक है। इनकी डल ब्राउन स्किन होती है, इनके जो स्किन कलर होता है वो कैसा होता है, ब्राउन होता है। और वो कहते हैं किसी भी इंसान को डरा सकते हैं और डरा कर मार सकते हैं सिर्फ दहाड़ने से, ठीक है। तो हमारी कैरोलिन वेल्स जो है वो ये इमेजिन करती है कि लोगों को तो पता ही नहीं कि एनिमल्स दिखते कैसे हैं, ठीक है। वो कहती है कि ये एनिमल इतना डरावना है कि अगर ये दहाड़ा तो इंसान इसकी दहाड़ सुनकर ही मर जाएगा। दूसरा एनिमल, अब वो कहती है एक बंगाल टाइगर बाकी एनिमल से अलग पहचाना जा सकता है, किसकी वजह से, उसकी येलो स्किन की वजह से, ठीक है, जिसके ऊपर क्या है, काली स्ट्राइप्स हैं, काली धारियां हैं। वो कहती है वेरी ह्यूमरसली, बड़े ही फनी तरीके से, ह्यूमरसली माने फनी बच्चे, वो कहते हैं बड़ी ही फनी तरीके से, क्योंकि एक्चुअली फनी है, मतलब अब मैं मेरे ऊपर जब तक शेर दहाड़ेगा नहीं मुझे पता नहीं लगेगा कि भैया शेर था वो, है ना। द पोएट रिमार्क्स कि अगर बीस्ट आपके पास आपको खाने आता है तो इट इज़ वेरी डेफिनेट कि अगर वो आपको खा रहा है तो 110% अगर वो येलो कलर का है, अगर उसकी काली शरीर पर काली धारियां हैं, तो आप मान ही जाना कि आप पक्का एक टाइगर का शिकार बनने वाले हो। तो आपको इट इज़ वेरी डेफिनेट, मतलब बहुत पक्का है कि और वो कोई अदर एनिमल नहीं होगा, वो एक बंगाल टाइगर होगा। यहाँ पर कितनी फनी सी बात है कि मतलब जब तक टाइगर मुझे खाने नहीं आएगा उसको देखकर तो मुझे पता ही नहीं लगेगा ये क्या एनिमल है, मैं तो सोचती रह जाऊंगी कि ये क्या है भाई, ये बकरी है या एनिमल है, क्या है ये, It pounces upon the prey for food. और वो कहते हैं ये इतना खतरनाक एनिमल है कि ये एकदम से आप पर जंप करेगा, ये एकदम से आप पर झपट्टा मारेगा और उसके बाद आपको खा जाएगा, खपड़ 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 करके, आपको पता भी नहीं लगेगा कि कब आप एक बंगाल टाइगर का खाना बन गए और मर गए। यानी अब मैं वेट करूंगी कि मुझे टाइगर दिखेगा, मैं सोचूंगी अरे कौन सा एनिमल मुझे खाने आ रहा है, अच्छा ये तो येलो येलो है, इसकी बॉडी में ब्लैक स्ट्राइप है, तो चलिए शायद मेरे को मारने आया, मर जाते हैं। ओ मर के पता लगा, ओ भगवान, अच्छा मेरा कातिल टाइगर था। अब तीसरा एनिमल है बच्चे हमारे पास एक लेपर्ड। अब वो कहते हैं लेपर्ड की ऑरेंज स्किन के ऊपर आपको dot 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 करके ब्लैक स्पॉट्स मिलेंगे। उसका बॉडी पेल स्ट्रॉ कलर का होता है और उसके ऊपर डार्क स्पॉट्स होते हैं जो पेपरी पैटर्न बनाते हैं। जैसे आप अपने पिज्जा के ऊपर ऑरिगानो चिली फ्लेक्स डालते हो ना भर भर के, तो वो थोड़े थोड़े डॉट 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 तिनका तिनका करके बिखर जाते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमारे लेपर्ड की बॉडी पर स्पॉट्स होते हैं। अब वो कहते हैं लेपर्ड की पहचान ये है कि ये अपने विक्टिम पर जंप करता है, ये अपने शिकार पर कूदता जाता है, कूदता जाता है, कूदता जाता है। इसी तरह अगर आप चिल्लाओगे भी ना तो ये आपके ऊपर और तेज कूदेगा, और जितनी तेज आपके ऊपर कूदेगा उसके बाद आपको मार ही देगा। अब वो कहते हैं द पोएट रिमार्क्स कि the leopard because it leaps and leaps on a person, implying कि ये लीपिंग जो है इंसान पे कूदने से ही इंसान जो है वो मर जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो पोएट यहाँ पर एक बड़ी विविड डिस्क्रिप्शन, एक बहुत ही डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन देते हैं एक एशियन लायन की, एक बंगाल टाइगर की और एक लेपर्ड की, ताकि अगर आप कभी जंगल में जाओ और ये सामने आपके आ जाए तो इनसे बच के रहना, वरना शेर को कहीं आप बकरी ना समझ बैठे। चलिए अब बढ़ते हैं भैया इसके अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में बच्चे वापस से हमारे पास एक सवाल आता है कि एक बियर की, एक हाइना की, एक क्रोकोडाइल की और एक कैमिलियन की क्या खासियत पोएट ने यहाँ पर डिस्क्राइब करी है। तो बच्चे हमारे वही चारों एनिमल्स हैं जिनके वजह से हमने टोटल सेवन एनिमल्स की बात की गई है और बाकी चार एनिमल्स हमें यहाँ दे दिए गए हैं। तो बच्चे पोएट यहाँ पर जैसे उन्होंने बाकी एनिमल्स की फिजिकल अपीयरेंसेस की वो कैसे दिखते हैं वो तो बताया ही, उनके साथ साथ वो कैसे शिकार करते हैं वो भी बताया, ठीक है। उनके फिजिकल लुक्स के बारे में तो बोला ही, लेकिन ये भी बताया कि वो शिकार कैसे करते हैं। तो पोएट ने यहाँ पर सबसे पहले बिहेवियरल ट्रेट्स के ऊपर भी फोकस किया। अब बियर जो है, अब एक बियर जो है, भालू जो है, वो अपनी स्ट्रॉन्ग और टाइट हक के लिए यानी अपने जकड़ने के लिए माना जाता है। वो कहते हैं कि इंसान को अगर कोई एनिमल जकड़ रहा है तो ये मान लेना कि पक्का आपको किसी बियर ने पकड़ा है, ठीक है। अब क्रोकोडाइल एंड हाइना, बच्चे ये दोनों एनिमल्स जो है ना, ये दोनों के दोनों फेक इमोशंस वाले एनिमल है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। ये दोनों बिल्कुल अलग हैं एक दूसरे से। एक जब शिकार करता है तो झूठी हंसी हंसता है और दूसरा जब शिकार करता है तो वो झूठा आंसू निकालता है, वो झूठे झूठे आंसू रोता है। कैसे रोता है भैया? तो वो कहते हैं यहाँ पर वो दोनों अपने डिफरेंट बिहेवियर्स के लिए जाने जाते हैं। एक हाइना की अगर मैं बात करती हूँ बच्चे, तो जब वो अपने विक्टिम को खा रहा होता है तो वो अपने चेहरे पर एक हंसी रखता है, वो एक झूठी हंसी रखता है कि तुम तो मेरे दोस्त थे और तुम्हें दोस्त बोलते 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 तुम्हें खा जाएगा। और while on the other hand आपका आता है क्रोकोडाइल। जब क्रोकोडाइल आप पर अटैक करता है, जब क्रोकोडाइल आपको खाता है तो आपको खाते खाते वो रो रहा होता है कि मुझे बहुत बुरा लग रहा है कि मैंने तुम्हें खाया, आजा भैया खा लूँगा मुझे, मुझे तो बहुत बुरा लग रहा है, अरे वाह यार इसकी आंखें कितनी टेस्टी हैं। तो इस तरीके से दोनों एनिमल्स जो हैं ये फेक इमोशंस दिखाते हैं जब ये आपको खाते हैं। और शायद ये पोएट जो है वो हमें लोगों के बारे में भी बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी में ऐसे फेक इमोशंस वाले भी बहुत लोग होंगे जो आपके मुंह पर कुछ और दिखाएंगे लेकिन मनी मन वो कुछ और होंगे। तो जैसे यहाँ पर आपका बियर आपको वैसे तो हक कर रहा है, लेकिन हक करने के पीछे, हक करना एक अच्छा इमोशन है, लेकिन उसके पीछे उसका मन क्या है, आपको मार देना। वैसे ही यहाँ पर आपके क्रोकोडाइल आपके लिए रो रहा है, लेकिन वो अल्टीमेटली क्या कर रहा है, वो खा रहा है। हाइना क्या कर रहा है, वो हंस रहा है, लेकिन अभी आप क्या हो, उसके शिकार हो। और लास्ट में आती है बच्चे हमारे पास के, अब यहाँ पे वो कहते हैं crocodile on the other hand seem to shed tears while eating up the victim to show कि बाय गॉड मुझे तो बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। और लास्ट एनिमल बच्चे जो हमारे पास है यहाँ पर वो है कैमिलियन। अब वो कहते हैं इवन अ नोवाइस, नोवाइस का मतलब है बच्चे बिगिनर। अब वो कहते हैं कोई बिगिनर इंसान भी होगा ना तो वो भी पहचान लेगा कि ये एनिमल सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, ठीक है। अब कैमिलियन, अब आते हैं कैमिलियन जो एक लिजर्ड से रिजेंबल करती है, उसके ना तो कान है और ना ही विंग्स है उसकी बॉडी पर, ठीक है। लेकिन उसकी सबसे पेक्यूलियर ट्रेट, यानी उसके सबसे स्ट्रेंज ट्रेट, उसके सबसे स्ट्रेंज कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि वो अपना कलर चेंज कर लेती है अपने आसपास की सराउंडिंग्स के हिसाब से, ताकि वो इजीली डिटेक्ट ना हो सके, ताकि वो इजीली पकड़ी ना जा सके। It may be seated on the branch of a tree. वो कहते हैं हो सकता है कि वो एक पेड़ के तने पर बैठी हो, लेकिन पेड़ के तने पर आपको कुछ नहीं दिख रहा। तो जब आपको पेड़ के तने पर कुछ नहीं दिख रहा है तो उसने अपने आप को कैमोफ्लेज कर लिया है, यानी उसने अपने आप को हाइड कर लिया है। बच्चे हाइड के लिए एक बहुत अच्छा वर्ड है कैमोफ्लेज, कि उसने अपने आप को कैमोफ्लेज कर लिया है and you may not be able to discern it. और वो कहते हैं शायद आप उसे फाइंड आउट नहीं कर पाओगे, शायद आप उसे डिसर्न भी नहीं कर पाओगे वो वहां पर बैठी है। इस तरीके से पोएट ने ब्रीफली छोटे-छोटे तरीके से और काफ़ी फनी तरीके से उन्होंने एनिमल्स को रिप्रेजेंट किया कि हमें तो शायद पता ही नहीं <laughs> कि एनिमल्स कैसे होते हैं, हमें बचपन से सिखाया जाता है कि एनिमल के ट्रेट्स क्या है, लेकिन यहाँ पर बड़े ही फनी वे में पोएट ने एनिमल के ट्रेट्स को शो किया है, ठीक है भाई। तो I hope यहाँ तक बच्चे आप लोगों के दो चैप्टर्स डन हो चुके हैं। लास्ट के छह क्वेश्चंस बच्चे हम लोगों के बन रहे हैं। Till now we have done 24 questions. I hope ये 24 क्वेश्चंस आप लोगों को बिल्कुल क्लियर होंगे। आइए बढ़ते हैं लास्ट छह क्वेश्चंस की तरफ बच्चे, that is from the chapter Amanda. सबसे पहला सवाल भैया ये रहा आप लोगों की स्क्रीन पर, who do you think is speaking to Amanda? अब देखो बच्चे यहाँ पर ना Amanda के लिए अगर आप पोम को ध्यान से नोटिस करोगे तो आप देखना कि ना तो वहां पर बच्चे मदर की बात की जा रही है, नाम तो है ही नहीं मम्मी का, हाँ वो तो हमने बनाया है, वह मम्मी बात कर रही है, और ना बच्चे वहां पर कहीं फादर का नाम दिया गया है। तो क्योंकि हमें मदर और फादर में से किसी का नाम नहीं दिया गया, दोनों में से कोई भी मेंशन नहीं है, लेकिन एक बेसिक हैबिट क्या होती है, जब हम घर पे होते हैं तो हमारी मम्मा हमें सिखाती है, हमारी मम्मा हमें ज्ञान देती है ना, चीज़ों के लिए सिखाती है, पापा जनरली घर के बाहर होते हैं। तो ये हमारा अनुमान है कि हमारी पोएम में जो इंसान Amanda को डांट रहा है वो शायद से उसकी मम्मी है।
ठीक है। One of the parents, most probably her mother. और रीजन मैंने आप लोगों को बता दिया कि जनरली हम लोग ये मान के चलते हैं कि पापा काम पे गए होते हैं तो बच्चों का पालन पोषण करने वाली, बच्चों को सही समझाने वाली, बच्चों को सही रास्ता दिखाने वाली उनकी माँ होती है। She is a strict mother. अभी Amanda की मम्मी कैसी है भैया, वो बड़ी ही स्ट्रिक्ट है, बहुत ही, अ, गुस्से वाली हैं और वो चाहती हैं कि उनकी डॉटर जो है वो बिल्कुल वैसे ही चले जैसे वो चाहे, ठीक है। She wants to develop her daughter into a well brought up girl, यानी पढ़ी लिखी, समझदार, सही पालन पोषण वाली लड़की उसको बनाना चाहती है, जिसके लिए वो कहती है जूते साफ करो अपने, जिसके लिए वो कहती है टेढ़े होकर मत बैठो, जिसके लिए वो कहती है Amanda नेल्स मत बाइट करो, Amanda होमवर्क करो, Amanda ये करो, Amanda ये मत करो, Amanda चॉकलेट्स मत खाओ। तो Amanda की जिंदगी में कई रिस्ट्रिक्शंस तो ठीक है, चीज़ों को समझाना ठीक है, लेकिन Amanda की ज़िंदगी में जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं उसकी वजह से Amanda को अपनी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा कंट्रोल्ड लगती है, ठीक है। And rebukes her for what she finds to be wrong. और उसकी मम्मी उसको, उसकी मम्मी के मुताबिक उसकी मदर को जो गलत लगता है उसके लिए वो उसको डांट देती हैं, ठीक है। और ये Amanda के लिए गलत नहीं, Amanda की मम्मी के हिसाब से जो गलत है, जैसे चॉकलेट्स खाना, मम्मा ने उसको उसके लिए भी डांट दिया। She perpetually instructs and commands her. Perpetually का मतलब होता है कंटिन्यूअसली, बिना रोके हर चीज के अंदर उसकी मदर जो है वो उसको बात बात के ऊपर इंस्ट्रक्शंस देती रहती हैं, उनको परेशान करती रहती हैं। इसी वजह से Amanda जो है वो अपनी मम्मी से ज्यादा बात करना पसंद नहीं करती। अब पहली बारी जब Amanda की मम्मा, अब ये वाला क्वेश्चन आता है कि Amanda क्या करती अगर वो मरमेड बन जाती, तो बच्चे Amanda की मदर ने जब पहली बार हमारी पोम के हिसाब से Amanda को डांटा तो Amanda इतनी परेशान थी कि Amanda ने इमेजिन किया कि देखो काश मैं एक लैंग्विड एमरल्ड सी में होती। कहाँ होती? लैंग्विड एमरल्ड सी। बच्चे ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। लैंग्विड का मतलब होता है काफ़ी काम, काफ़ी शांत सी। एमरल्ड का मतलब होता है बच्चे ग्रीनिश कलर की सी के अंदर अगर मैं होती और वहां पर अपने आप को इमेजिन करती है मरमेड के फॉर्म में, यानी वहां पर वो अपने आप को इमेजिन करती है एक जलपरी के फॉर्म में। वो इमेजिन करती है कि मैं एक जलपरी हूं, और क्योंकि उसकी मम्मा ने उसको टेढ़ा बैठने को, सीधा बैठने को, ऐसे करने को, वैसे करने को मना किया है, इसीलिए Amanda अब अपने आप को कैसे इमेजिन करती है, वो इमेजिन करती है अब तो मैं ऐसे ऐसे ही तैरूंगी, मुझे कोई रोकने वाला नहीं है। Amanda would enjoy herself in the calm, still placid water. Calm, still and placid मतलब शांत और काफी आप कह सकते हो कि, अ, पीसफुल पानी के अंदर उसको कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा। और वो कहती है कि यहाँ पर I will be the sole inhabitant. वो ये भी कहती है कि यहाँ पर मेरे अलावा और कोई नहीं होगा, ठीक है। वो कहती है इस पूरी एमरल्ड सी में सिर्फ मैं ही होंगी, यानी मुझे कोई रोकने टोकने परेशान करने वाला भी नहीं है। She would all be her by herself. वो कहती है वो सिर्फ अकेली होगी, with nobody to disturb her. She will have a blissful life. और वो कहती है कि वहां पर वो इमेजिन करती है कि अगर मैं एक मरमेड बन जाऊं, अगर मैं जलपरी बन के उड़ती बनूं, वो पानी में यू नो घूमती रहूं, तो मेरी जिंदगी बहुत अच्छी होगी, मुझे कोई रोकने वाला, डिस्टर्ब करने वाला, परेशान करने वाला, मैं जैसे बैठूं मुझे कोई रोकने वाला नहीं होगा, ठीक है।
थर्ड सवाल कहता है बच्चे कि क्या Amanda सच में ऑर्फन थी? क्या Amanda सच में अनाथ थी? क्या Amanda बच्चे अनाथ थी? Amanda अनाथ नहीं थी। और बच्चे याद रखना, Amanda ने अगर अपने आप को बोला कि काश मैं अनाथ होती, तो यहाँ पर Amanda भी गलत थी। दुनिया में ऐसे बहुत बच्चे हैं जिनके माँ बाप नहीं हैं और जो दर्द जो दुख वो झेल रहे हैं वो Amanda नहीं झेल रही है। तो यहाँ पर जब Amanda ये कहती है कि काश मैं एक ऑर्फन होती, ये उसकी जगह पर एक बड़ी ही छोटी और नीच बात है कि वो अपने आप को एक, एक ऑर्फन से कंपेयर करती है। वो ये कहती है कि काश मैं एक ऑर्फन होती, जो एक बहुत गलत बात है। तो Amanda बच्चे एक ऑर्फन नहीं है, Amanda एक अनाथ बच्ची नहीं है। उसकी मदर जो है उसे पूरी पोम में गाती रहती है, सुनाती रहती है, जिससे हमें ये पता लगता है कि नहीं नहीं वो सच में ऑर्फन नहीं है, वो उसे ऑर्फन बनने के बारे में सोचती है। ठीक है, क्योंकि वो अपनी मम्मा से बहुत ज़्यादा इरिटेटेड, बहुत ज़्यादा चिड़ी हुई है, अपनी मम्मी के कांस्टेंट यानी लगातार अपनी मम्मी के स्कोल्डिंग्स खाने की वजह से वो उनसे चिढ़ चुकी है और उनके क्रिटिसिज्म की वजह से, उनकी रोक टोक की वजह से, उनके दुर्व्यवहार की वजह से, जो हर चीज़ में उसे रोकना टोकना कमी निकालना, इसकी वजह से वो कहती है कि देखो इससे अच्छा मैं एक ऑर्फन ही हूँ, ना तो होंगे माँ बाप और ना ही ये बातें मुझे सुनने को मिलेंगी। Therefore she imagines herself to be an orphan. तो इसीलिए वो अपने आप को इमेजिन करती है एक ऑर्फन के रूप में, ताकि वो लाइफ जी सके अपनी खुद की विम्स एंड फैंसीज के थ्रू, यानी अपनी खुद की डिजायर्स, अपनी खुद की विशेज और अपनी खुद की मर्जी से, उसको कोई रोकने वाला नहीं हो, without being checked by anyone. जहां पर वो ये भी कहती है कि मैं रोम करूंगी, रोम इन स्ट्रीट्स, जहां पर वो कहती है मैं स्ट्रीट्स में रोम करूंगी, घूमूंगी, और वो कहती है कि जो फ्रीडम, जो साइलेंस होगा मेरी ज़िंदगी में, क्योंकि कोई मुझे परेशान करने वाला नहीं होगा, वो गोल्डन होगा, वो बहुत प्रीशियस होगा, गोल्ड जितना प्रीशियस होगा, कीमती होगा मेरे लिए। और जो फ्रीडम मैं ज़िंदगी में जी रही होंगी, जो मुझे कोई रोक नहीं होगा, रोक नहीं रहा होगा, वो सबसे ज़्यादा स्वीट होगी, वो बहुत मिठास होगी उस फ्रीडम में जिसको मैं ज़िंदगी भर इंजॉय कर सकूँगी। आखिरी सवाल बचे शॉर्ट क्वेश्चंस में से, आपको क्या लगता है कि Amanda की मदर जो कर रही हैं वो सही है या गलत है? आप Amanda की मदर के लिए क्या इंप्रेशन अपने दिमाग में बनाते हैं? तो भैया हमने देखा कि Amanda की मदर जो है वो एक क्लोज आई रखती हैं अपनी डॉटर के ऊपर, यानी बहुत ध्यान रखती हैं अपनी बेटी का, and constantly keeps her instructing with dos and don'ts, और उसको लगातार ऐसा मत करो Amanda, वैसा मत करो Amanda, ये मत करो Amanda, वो मत करो Amanda करती रहती हैं। She is sensitive to what other thinks about her, और वो ये भी सोचती है कि you know तुम्हारे फेस पे एक्ने हो जाएगा, what will people say Amanda, don't look at me like this Amanda, people will think that I nag at you. वो कहती है कि मुझसे, मुझको इस तरीके से मत देखा करो, लोग सोचेंगे कि मैं तुम्हारा, मैं तुम्हें परेशान करती हूँ। तो वो बेसिकली ये सोचती है कि लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे, not that कि वो अपनी बेटी के साथ जो व्यवहार कर रही हैं उससे उनकी बेटी उनके बारे में क्या सोचेगी। ठीक है, she is sensitive towards what other thinks about her and doesn't want to be criticized by anyone. और वो किसी के भी द्वारा कोई भी कमी पेशी की बातें अपने लिए नहीं सुनना चाहती, ठीक है। वो नहीं चाहते कि कोई भी आए और उनकी बेइज्जती करे या उनको टोके कि तुम्हारा बिहेवियर तुम्हारी बेटी के साथ गलत है। तो इसीलिए वो Amanda को टोक देती है कि तुम इस तरीके से मुंह मत बनाओ वरना लोग मुझे गलत समझेंगे। वो ये नहीं समझती कि Amanda जो महसूस कर रही है उसको भी समझना चाहिए। Hence she asks Amanda not to look glum. वो इसीलिए कहती है कि तुम ऐसे इतनी रूड मत दिखो, थोड़ा तमीज़ से बैठो घर के अंदर ताकि लोग मेरे को कुछ ना बोले, and give impression to other that she is being nagged by her mother, ताकि लोगों को ये ना लगे कि उसकी मदर जो है उसको नैग कर रही हैं, उसकी मदर जो है वो उसको परेशान कर रही हैं। तो वो चाहती थी कि वो एक काफ़ी अच्छी इमेज रखे, she was very image conscious in the world, लेकिन उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि बेटी के साथ क्या व्यवहार हो रहा है, she doesn't care about it. चलिए अब बढ़ते हैं बच्चे हम लोग हमारे ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। How is Amanda treated by her mother? How does she feel about it? तो Amanda की मम्मा, Amanda, Amanda की मदर उसको कैसे ट्रीट करती है और Amanda को कैसा लगता है? तो भैया देखो, Amanda एक छोटी बच्ची है, obviously young school going girl है, बिकॉज उसे होमवर्क भी मिलता है, जूते भी पॉलिश करने होते हैं, जिसकी मदर उसको बहुत स्ट्रिक्टली ट्रीट करती है। Amanda's mother expects a highly disciplined life. वो चाहती है कि भैया एकदम शिस्त वाली जिंदगी हो, and is obsessed with an obedient, docile and disciplined behavior from her young daughter. और वो पागल है, जुनून है उनके अंदर एक ओबीडियंट बच्चा बनाने का, एक डोसाइल बच्चा बनाने का। डोसाइल होता है बच्चे एक ऐसा बच्चा जो अपने पेरेंट्स की सारी बात मानता है, ठीक है। डोसाइल का मतलब बेसिकली कह सकते हो a person who listens to other, person who listens to other, एक ऐसा इंसान जो बाकियों की बातें सुनता है, ठीक है। तो वो चाहते थे कि वो एक आज्ञाकारी बच्चा बनाए, ठीक है, ताकि वो मम्मी के आगे कुछ ना बोले, ना चूच चपड़ कुछ नहीं बोलना, बस उनकी बातें सुनती जाए। Her obsessive concerns result in her continuous scolding of her daughter without realization that even the young child must be given the space to breathe freely in. तो जब वो उसे इतना डांटती हैं, इतना डांटती हैं और ये रियलाइजेशन नहीं करती, वो ये रियलाइज नहीं करती विदाउट द रियलाइजेशन कि एक यंग बच्चा उसे खुद को थोड़ा सांस लेने का समय तो दो, उसको भी जिंदगी अपने हिसाब से जीने तो दो। The mother forgets that free thinking and imagination are essential for proper physical and mental growth of a child. वो मम्मी अपनी बात मनवाने में ये भूल जाती हैं कि एक बच्चे के लिए अपनी खुद की सोच रखना, खुद की ज़िंदगी में इमेजिनेशन रखना उसकी ग्रोथ के लिए, उसकी फिजिकल ग्रोथ के लिए और उसकी मेंटल ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन हर जगह पर Amanda की मम्मी उसे कंट्रोल करने की कोशिश करती है। She fails to observe, वो इस चीज़ को देखने को मैं बिल्कुल नज़रअंदाज कर देती हैं इस चीज़ को कि बच्चे को भी इंडिपेंडेंस दी जानी चाहिए, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं तो थोड़ी सी तो दो।
ताकि उसको ये ना लगे कि भैया वो बहुत कंट्रोल्ड है, ताकि उसको ये ना लगे कि जिस एनवायरनमेंट में वो जी रही है, ताकि उसको ये ना लगे कि जिस एनवायरनमेंट में वो जी रही है और उसको ये ना हो कि यार मैं अपनी सच्चाई से भाग जाऊँ, वो सच्चाई से भागना ना सीखे। बिकॉज Amanda छोटी एज से क्या सीख रही है, अपनी सच्चाई से दूर भागना, अपने आप को बचाना, अपने उन जो भी उसके दिमाग में ख्याल चल रहे हैं उनसे परे हो जाना, उन सब चीज़ों को छोड़ देना। Amanda की मदर जो है वो उसके दांत पे काटने के लिए बोलती हैं, उसके शोल्डर्स को ऐसे हंच करने के लिए बोलती हैं। Amanda अपना होमवर्क खत्म नहीं करती, अपने रूम क्लीन करने के लिए, शूज़ क्लीन करने के लिए बोलती हैं। और वो भी काम Amanda जो नहीं कर सकती उसके लिए सब चीज़ों के लिए Amanda को डांटा जाता है। The mother prohibits Amanda from consuming chocolates. In fact एक छोटा बच्चा है यार, उसको चॉकलेट्स खाने के लिए तो मना कर रहे हो ये बोलकर कि तुम्हारे फेस पे दाने हो जाएंगे। एक छोटे बच्चे को अपने चेहरे पर दाने होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके लिए इंपॉर्टेंट चॉकलेट खाना है। अब अगर तुम उसको कह रहे हो कि चॉकलेट नहीं खानी दाने हो जाएंगे, तो बच्चा भी सोचेगा कि यार कैसी माँ है, चॉकलेट भी नहीं खाने दे रही है। हाँ, She chides the girl for not having an eye contact with her when she is talking to her. तो वो अपनी बच्ची को डांटती है, चाइड करती है। बच्चे चाइड करने का मतलब होता है स्कोल्ड करना। तो वो अपने बच्चे को स्कोल्ड करती है, डांटती है कि तुम जब बात करो तो तुम आई कॉन्टैक्ट मेंटेन करके क्यों नहीं रखती। Amanda does not like being instructed, scolded and checked all the time. देखो कभी-कभी अच्छा लगता है, लेकिन Amanda के केस में ये चीज़ हर बार हो जाती थी। ठीक है, she feels too restricted. उसको लगता था कि उसकी ज़िंदगी ना बहुत बंधी सी हुई है और बहुत सप्रेस्ड है। ठीक है, उसकी मम्मा ने उसकी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल बना रखा है। एंड वो अपने ड्रीम्स में, अपनी खुद की इमेजिनेशन में उसको थोड़ी शांति मिलती थी, अपनी खुद के ड्रीम्स में उसे थोड़ा सा काम महसूस होता था, थोड़ा अच्छा लगता था कि चलो ये मेरी ज़िंदगी में अच्छी चीज़ है। और अपनी इमेजिनेशन में वो अपनी रियल जिंदगी से बिल्कुल ऑपोजिट जिंदगी जीती थी, जहां पर she was her own master, जहां पर वो अपनी खुद की इंडिपेंडेंस रखकर अपनी जिंदगी को जीती थी। जिसमें मैं Amanda को भी गलत नहीं कहूंगी, मैं मदर को भी गलत नहीं कहूंगी, लेकिन मदर के तरीके को ज़रूर गलत कहूंगी कि जिस तरीके से Amanda की मदर Amanda को हैंडल कर रही थी वो एब्सोल्युटली गलत तरीका था। इस तरीके से बच्चे नहीं पलते हैं, ये उसकी मदर को समझना चाहिए था। अब यहाँ पर बच्चे आता है सवाल कि ऐसी क्या चीजें थी जो Amanda की मदर को अनॉय करती थी। How does the mother try to improve her? Mummy कैसे इंप्रूव करने की कोशिश करती थी कि आप उनकी अप्रोच को अप्रिशिएट करते हो। तो बच्चे Amanda की मदर अनॉयड है, यानी गुस्से में है बहुत सारी चीजों को लेकर जो उन्हें ऑब्जेक्शनेबल लगती हैं, जो उनको गलत लगती हैं अपनी नजरों के अंदर कि भैया जो मेरी बेटी कर रही है वो गलत कर रही है। The mother feels so bad that she constantly instructs and rebukes her and leaves her no space for Amanda's free will and free development. अब यहाँ पर वो कहती हैं कि उसकी मम्मी 24 घंटे बेटा ऐसा कर, बेटा ऐसा कर, बेटा ये मत कर, बेटा वो मत कर, बेटा यहाँ करो, बेटा वो करो, बेटा ये, बेटा वो, बेटा ये, बेटा वो, जिसकी वजह से उसकी मम्मी ये नहीं समझती कि 24 घंटे डांटने से, 24 घंटे उल्टा बोलने से अपने बच्चों को, वो अपने बच्चे के मानसिक विकास को रोक रही है। ठीक है, the mother, mother rebukes her for biting her nails. ठीक है, वो उसको डांटती है उसको डांटती हैं कि तुम अपने नेल क्यों बाइट कर रही हो, स्लाउच क्यों कर रही हो। हम मानते हैं ये अच्छी हैबिट्स है, लेकिन कोई चीज़ प्यार से भी तो समझाई जा सकती है, हर चीज़ के लिए डांटना ज़रूरी तो नहीं है। Further Amanda's mother asks her in authoritative manner, उसके बाद उन्हें गुस्से में कि भैया तुम बताओ तुम्हें होमवर्क करने को कहा था, किया किया। अब जो चीज़ प्यार से समझाई जा सकती है उसमें तुम गुस्सा लाओगे तो बच्चा नहीं समझेगा। कहाँ पे है? If she has finished her homework and tidied up her room, Amanda is chided अगर वो अपने जूते क्लीन नहीं करती तो। The girl is forbidden to eat chocolate, यहाँ पर उसकी मदर ने उसको रिफ्यूज कर दिया है, मना कर दिया है कि बेटा चॉकलेट खा मत लियो वरना तुम्हारा एक्ने जो है चेहरे के ऊपर, यानी तुम्हारे फेस पर जो पिंपल्स हो रहे हैं वो इंक्रीज हो जाएंगे। तो हम उसकी मम्मी के कंसर्न को गलत नहीं कहते, लेकिन एक छोटे बच्चे को तुम चॉकलेट खाने से मना कर रहे हो तो तुम्हें लगता है कि एक छोटा बच्चा चॉकलेट खाने मना करने से मान जाएगा? उल्टा वो तुम्हारे और अगेंस्ट हो जाएगा। उसे डांट पड़ती है कि वो रिब्यूक क्यों कर रही है। उसकी मम्मी जान, उसकी मम्मी ये भी नहीं बताना चाहती सबको कि भैया मैं अपने बच्चे को डांटती हूँ, इमेज कॉन्शियस है। I won't like, she says कि stop making faces Amanda when I talk to you, लोगों को ये लगेगा कि मैं तुम पे सल्क करती हूँ, मैं तुम्हें बातें सुनाती हूँ। The mother thus tries to improve the manner of Amanda by constantly rebuking or instructing her, which makes Amanda feel miserable. जिसकी वजह से उसको बड़ा बुरा लगता है कि यार कुछ तो जीने दो, फील बैड। इसीलिए Amanda को बुरा लगता है अपनी मदर के बिहेवियर के ऊपर। The intention of mother is to better the behaviour. वही बात है कि उसकी मम्मा की इंटेंशन जो है वो अपनी बेटी के ज़िंदगी को इम्प्रूव करना है, लेकिन उनकी जो अप्रोच है, जो तरीका वो अपना रही हैं, वो बिल्कुल गलत है। ये जो बात बात पे टोकना, बोलना, इसकी वजह से Amanda ने क्या करना शुरू किया, उसने रियलिटी से भागना शुरू कर दिया, उसने अपनी ज़िंदगी की सच्चाई से भागना शुरू कर दिया, अपनी खुद की इमेजिनेशन में जाना शुरू कर दिया। अब यहाँ से उसको ज़िंदगी की हैबिट पड़ जाएगी। जब भी कोई मुसीबत का समय आएगा, Amanda उस मुसीबत से भागेगी कि भैया मैं अपने बारे में सोचूं और मैं इस मुसीबत से भाग जाऊं। <coughs> सॉरी, ये करने के पीछे किसका हाथ? पूरा का पूरा मम्मी का। Into the worlds of dreams and imagination, जहां पर वो फ्री है। She does not mind being an orphan. वही वाली बात है ना कि वो कहते हैं कि भैया मुझे अनाथ बना दो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये माता की बातें मेरे से नहीं सुनी जाती हैं। तो मतलब एक बच्चा उस मानसिक स्थिति में पहुंच जाता है कि उसे बचपन, मतलब बचपन, मतलब छोटी उम्र में तो बच्चों को सब, मतलब सारे बच्चों को अपने माँ बाप से प्यार होता है ना, उसमें वो ये इमेजिन करता है कि मुझे ऑर्फन बना दो भगवान, मुझे अनाथ बना दो, मैं उसमें ज़्यादा खुश था। तो सोचो कि उस बच्चे की मानसिक स्थिति क्या होगी। The mother should have developed friendly relations with her daughter and convinced her कि उसे अपने आप में improve करना चाहिए। तो शायद Amanda सुनती भी सही, क्योंकि प्यार की भाषा सब सुनते हैं। It would have been more effective. और वो कहते हैं कि अगर उसकी मम्मी की अप्रोच गुस्से वाली नहीं होती, प्यार वाली होती, तो शायद वो और ज़्यादा इफेक्टिव होती और Amanda शायद से अपनी मम्मी की और ध्यान से सारी बातों को सुनती। ठीक है भाई, तो यहाँ पर आकर बच्चे हमारे थर्टी क्वेश्चंस हो जाते हैं कंप्लीट, और लास्ट वाले क्वेश्चंस में हम सारे हो गए बड़े भावुक, क्योंकि ये सारी चीज़ें हम सब लोग खुद देखते हैं।
तो बच्चे होमवर्क मेरा आप लोगों के लिए यही रहेगा कि जितने भी आंसर्स हैं आप इनको लर्न कर लीजिए ताकि आप लोगों को पेपर के टाइम पर दिक्कत ना हो। इसकी डीपीपी बच्चे आप लोगों को मिल जाएगी लेक्चर के साथ। और अब मैं मैं आप लोगों को कब मिलूंगी भैया? मैं आप लोगों को मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, same day same time next week. तब तक के लिए भाई पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट। कोई डाउट हो तो बच्चे आप लोगों के लिए आपका कमेंट बॉक्स है, मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको आपका लेक्चर कैसा लगा। कोई डाउट है तो बच्चे आप लोगों के लिए कमेंट बॉक्स जिंदाबाद, आप डाउट्स बताइए, आपके डाउट्स को सॉल्व किया जाएगा। ठीक है भाई, तब तक के लिए बच्चों पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो। Good bye everyone, good night.